नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Yogesh E-learning YouTube channel पर। बात करेंगे एक बहुत ही ज्यादा गंभीर मुद्दे के बारे में जो कि संबंधित है चयन बोर्ड के द्वारा जो विज्ञापन जारी किया गया है tgt_pgt 2022 का, इसके रद्द होने को लेकर के और इसके संशोधन को लेकर के, और इसको लेकर के पांच वैलिड कारण भी आपको देखने को मिलेंगे और जिन पर आने वाले समय में पांच अलग-अलग याचिका भी दाखिल की जाएंगी। और ये इस बात का दावा भी करती है कि जो विज्ञापन है ये रद्द किया जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से कर दें। आपको यहां से देखने को मिलेगा कि एक नहीं सैकड़ों अभ्यर्थियों के द्वारा ये मांग की जा रही है कि जो विज्ञापन है ये रद्द किया जाना चाहिए और दोबारा से अधिक से अधिक पदों पर जारी किया जाना चाहिए। और इसी को लेकर के सबसे पहली जो याचिका पड़ने वाली है वो स्वयं यहां से हाईकोर्ट का आदेश एक आया हुआ था और जिसमें यह कहा गया था कि पूरे पदों को विज्ञापित ना करना छात्रों के मौलिक अधिकार का हनन होता है और यही देखने को मिला है इस बार के tgt_pgt के विज्ञापन में। और इसी को लेकर के साक्ष्य प्रमाण भी हैं, आपको देखने को मिलेगा कि हवाला दिया जाएगा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के 2021 की घोषणा को। जब 2021 का विज्ञापन जारी हो गया था 15,000 पदों पर, इसके बाद यह कहा गया था कि जो आगामी विज्ञापन होगा, अर्थात जो इस बार का विज्ञापन अभी अभी जारी किया गया है इकतालीस सौ तिरसठ पदों पर, इसको लेकर के यह कहा गया था कि अगला विज्ञापन 27,000 पदों पर जारी किया जाएगा माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा, लेकिन यह विज्ञापन मात्र 4000 पदों पर ही आपको देखने को मिला है। इसके बाद जो दूसरी याचिका दायर की जाएगी वो आपको यहां से देखने को मिलेगी कि बहुत ही बड़ा धोखा हुआ है यहां से कई सारे विषयों को लेकर के। 2021 का जो विज्ञापन था जो है ये 21 विषयों पर बालक वर्ग, साथ ही 19 विषयों पर बालिका वर्ग में जारी किया गया था, लेकिन इस बार का जो विज्ञापन है इसमें मात्र 17 विषयों को ही शामिल किया गया है बालक वर्गों में और 4 विषयों को यहां से साफ-साफ निष्कासित कर दिया गया है। तो ये भी एक वैलिड रीजन है। साथ ही देखने को मिलेगा कि इस बार कुछ वर्गों में तो पदों का बंटवारा इस प्रकार किया गया है जैसे कि खेतों में दवाओं का छिड़काव होता है, और जब आपको दवाओं का छिड़काव ही करना था तो यहां से 4 विषयों को आपको और भी शामिल कर लेना चाहिए था, आपने तो इन विषयों को साफ-साफ ही निष्कासित कर दिया। इसके अलावा यहां से आपको इस बार के विज्ञापन में देखने को मिलेगा कि साफ-साफ ये चीज मेंशन कर दी गई है कि जो यहां से परीक्षा केंद्र होंगे वो जनपद स्तर पर ही बनाए जाएंगे, जबकि पिछली बार का भुक्तभोगी है चयन बोर्ड, लेकिन फिर भी जो ये गलती है इस पर सुधार नहीं किया गया। और इसके बाद अगली याचिका आपको सुप्रीम कोर्ट में देखने को मिलेगी 22,000 पदों को जोड़ने को लेकर के। आज की डेट में भी इसको लेकर के 11 जून 2022 को जो एक पत्र है ये मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को लिखा गया है और इस पर भी अभ्यर्थियों को सफलता हासिल होगी, क्योंकि एक बार ऑलरेडी 2020 में जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश है ये तदर्थों के खिलाफ और छात्रों के पक्ष में जारी हुआ था। साथ ही यहां से आपको देखने को मिलेगा कि यहां से जो है एससी एसटी की अगर हम बात करें तो संख्या लगभग शून्य के बराबर या फिर 2-4 ही यहां से डिवाइड की गई है। और इसी तरह एक और आरक्षित वर्ग होता है जिसका नाम है इकोनॉमिक वीकर सेक्शन यानी कि ईडब्ल्यूएस।
इस वर्ग को तो साफ साफ इस बार हटा ही दिया गया है। 10 परसेंट से ये भी आरक्षित वर्ग होता है S C S T OBC की तरह, लेकिन इसको यहां से निष्कासित कर दिया गया है। तो इसको लेकर के भी जो याचिका है वो देखने को मिलेगी। तो पांच यहां से वैलिड रीजन पर जो याचिका है वो देखने को मिलेगी। अगर हम ईडब्ल्यूएस की बात करें तो इसका जो है पूर्ण रूप से जो कटाफ है ये भी घोषित होता है, अलग अलग मेरिट भी आती है, लेकिन इसको इस बार शामिल नहीं किया गया है। तो इस प्रकार की जो रीजन है ये सामने निकल के आ रहे हैं। और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि 2021 का भी विज्ञापन संशोधित हुआ था, तो यहां से अगर इस विज्ञापन को संशोधित करके दोबारा अच्छी तरीके से जारी कर दिया जाता है तो ये भी अच्छा होगा। और अब देखना यह होगा कि इस विज्ञापन को रद्द ही कर दिया जाता है 2021 की तरह या फिर दोबारा से संशोधित होकर के जारी होगा, क्योंकि देखिए यहां से जो है पदों का बढ़ना बेहद आवश्यक है। फिलहाल कोई भी लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दें। धन्यवाद।